ओम साईराम, मैं subhagnegi आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ sai baba k chamatkar और भक्तों के vishwas channel में। तो आज का जो episode है, इसका जो एक्सपीरियंस हमें शेयर किया है वो है भुवनेश्वर। पिछले कल भी मैंने इन्हीं का ही एक्सपीरियंस शेयर किया है, मतलब इनकी मेरे पास 3 से 4 एक्सपीरियंसेस आए हैं। एक मैं कल शेयर कर चुकी हूँ जिसमें उन्होंने बताया था कि कैसे वो, अ, झूठ बोल करके दर्शन करने गए और उसकी कैसी सज़ा बाबा ने उनको दी। तो आज का लेटेस्ट है, अभी 10 से 11 दिन पहले की बात है, भुवनेश्वर में जहाँ वो रहते हैं, तो उनकी पत्नी के सपने में सुबह का टाइम था, शायद साढ़े तीन चार बजे के टाइम, अमृत बेला जिसको बोलते हैं, तो दोनों ही बाबा के डिवोटी हैं। तो सपने में बाबा उनसे कहने लगे कि जो बाहर जो तुलसी है ना, वो कहते हैं कि उनके आँगन में जो तुलसी है वो बिल्कुल शिवलिंग के आकार की बनी हुई है। तो उनके दिमाग में कभी कभार आता होगा कि यहाँ पे शिवलिंग रखें क्या, इस तरह से मन में आ भी रहा है, फिर बाबा को मानते हैं और वो जब तुल-, तुलसी की पूजा करते हैं तो वो शिवलिंग का आकार ऑलरेडी बन रखा है, तो वो बाबा को ही मान करके करते हैं वहाँ पे पूजा कि मतलब ये बाबा है, क्योंकि भोलेनाथ जो है, अ, हम सब जानते हैं कि बाबा उन्हीं का ही रूप है। इसका एक्सपीरियंस मेरे पास भी है, मुझे भी बाबा ने भोलेनाथ के रूप में सपने में दर्शन दिया है, जिसमें वो उदी से भरे हुए थे और उन्होंने मुझे पाताल लोक दिखाया था, जिसमें उन्होंने मुझे चांदी के नंदी, चांदी के दो पहरेदार, चांदी के, अ, शिवलिंग, चांदी का श-, शिवलिंग, और उसके नीचे से एक अजीब सी आवाज़ आ रही थी। तो ये मैं भी जानती हूँ कि बा-, भोलेनाथ के बाबा एक रूप हैं। तो उन, अ, भैया की वाइफ के साथ भी बाबा ने सपने में आके कहा कि जब तू तुलसी के पास, अ, शिवलिंग बिठाना चाहती है तो बिठाती क्यों नहीं है, मन में ऐसा क्यों सोचती है कि बिठाऊं कि नहीं, बिठा ना, क्यों नहीं बिठाती, बिठा ले, मैं आऊंगा ना कल, कल मैं तेरे पास आऊंगा तो इसको बिठा ले। तो इस तरह से वो बोल कर बोले सपने में। और जैसे ही सुबह, सुबह उठे, उठने के बाद जब वो नहा धो करके, अ, तुलसी को पानी देने गई तो क्या देखते हैं वहां पे एक नंदी आए हुए हैं, नंदी मतलब साक्षात भोलेनाथ उनके पास आ गए, हमारे बाबा उनके पास आ गए वो रूप लेके, और कहते हैं कि वो ना मुख करके बैठा हुआ है वहां पे, उनका इंतजार, उनका इंतजार। अब गेट के अंदर कैसे आता है जानवर, ये देखिए कितनी बड़ी leela होती है। गेट के अंदर आकर के तुलसी के पास, तुलसी की तरफ मुंह करके वो उन भाभी जी जो उन भैया की वाइफ है उनका इंतजार कर रहा है वहां पे। और वो जब नहा के बाहर निकलती है तो एकदम वो अचानक एकदम अचंभा उनको हो गया, अरे यहाँ पे तो एक बैल आ रखा है, सच में ही नंदी आ गए। और उनकी खुशी का ठिकाना नहीं हुआ। और अंदर जो भी उन्होंने बना रखा था, और उन्होंने अपने पति को बोला था आज पक्का बाबा आएंगे आज ज़रूर बाबा आएँगे। उन्होंने ना घर पे कुछ बना रखा था सुबह से, मतलब उनको बोल दिया था ना कि मैं आऊँगा कल, कल तेरे पास आऊँगा। तो पहले से उन्होंने तैयारी कर रखी थी, कुछ तो होने वाला है कल, किसी न किसी रूप में बाबा आएँगे। तो वो अंदर गई और जो भी उन्होंने भोग वगैरह जो भी बना रखा था बाहर जाके के उन बाहर जाकर के उनको खिला लिया। तो बाबा की ऐसी लीला होती है, देखिए जो हम सोचते हैं ना कि बाबा बोलते हैं कि मैं अनेकों नहीं हूँ, मैं एक ही हूँ। हम उनके नाम अनेक हैं, हम अलग अलग रूपों में उनको मानते हैं, लेकिन बाबा बोलते हैं ना सबका मालिक एक, चाहे वो भोलेनाथ हो, चाहे ब्रह्मा जी हो, चाहे विष्णु जी हैं, बाबा तो हमारे एक ही हैं। चाहे वो क्राइस्ट हैं, चाहे पैगंबर हैं, जो भी हैं दुनिया में, जो भी चाहे सिख धर्म से रिलेटेड हैं, जितने भी धर्म हैं सबका एक ही स्वामी है, एक ही एक ही नाम है, वो सब सबका एक ही मालिक है। एक ही मालिक मतलब सारे के सारे धर्म में जो भी हम भगवान को मानते, जिस भी इष्ट को मानते, वो एक ही है, उन्हीं के वो रूप है। तो देखो ना वो शिवलिंग की तरह उसका आकार बनना है ना, एक तो शिवलिंग की तरह वो बाहर जो उनके घर के बाहर जो तुलसी है बिल्कुल शिवलिंग की आकार की है, तो उनके मन में भी आना कि शिवलिंग रखें क्या यहाँ। तो बाबा बाबा उनको बोल रहे सपने में, ऐसा सोच क्यों रही है, रख क्यों नहीं देती, पूजा करना फिर रख ले, शिवलिंग ला दे, कोई शिवलिंग ला करके बिठा दे, मैं कल तेरे घर जरूर आऊंगा। और ऐसे ही हुआ, बिल्कुल उनके घर आए और उनके हाथ से भोग खा के चले गए। तो ऐसे होते बाबा की लीला। ओम साई राम, जय साई राम।